हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ mooli ki bhooji की रेसिपी। तो बिना टाइम वेस्ट करें चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, मैंने सबसे पहले मूली ले ली है और उनको बिल्कुल बारीक बारीक इस तरीके से मैंने तीन चार मूली काट ली हैं और ये बाकी सारे पत्ते काट लिए हैं। और देखिए, मैंने पत्ते बिल्कुल बारीक बारीक काट लिए हैं। तो अब इन्हें हम अच्छे से सबसे पहले धो लेंगे। ये देखिए, पहले मैंने अपने बर्तन में ही पानी डाल के अच्छे से धो लिए हैं। उसके बाद मैं इन्हें छन्नी में निकाल कर, जिससे कि जो भी रेत है, मिट्टी है, वो नीचे को निकल जाएगा छन्नी में। तो इस तरीके से मैंने अच्छे से धो लिया। अब ये देखिए, मैंने छः सात आलू ले लिए हैं छोटे साइज़ के। और इन्हें धोकर अच्छे से छील कर इन्हें भी इसी में साथ उबालने के लिए डाल दूँगी। और इसमें मैंने डाल दिया थोड़ा सा नमक। उबालते टाइम थोड़ा सा नमक डाल देना है। तो उसके बाद दो सीटी लगाकर और गैस को बिल्कुल सिम कर देना है और पंद्रह मिनट तक धीमी धीमी आंच पर पकाना है पत्तों को। तो चलिए, जब तक ये पक रहे हैं तब तक तब तक मैं प्याज, लहसुन, अदरक और hari mirch काट लेती हूँ। ये देखिए, मैंने बिल्कुल बारीक बारीक लहसुन, प्याज, अदरक और hari mirch काट ली हैं। ये सारी चीज़ें मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काटी हैं। अब ये देखिए, ये हमारे ये पत्ते मूली के तैयार हो गए, उबल गए। देखिए, इनका कलर भी चेंज हो गया है। जब ये पक जाएंगे तो इनका कलर हल्का पीला हो जाएगा। तो अब इन्हें मैं ठंडा करने के लिए एक छन्नी में निकाल लूँगी और चम्मच की हेल्प से फैलाकर कुछ टाइम के लिए इन्हें ठंडा होने दूँगी। अब देखिए, ठंडा हो गया है हमारा ये। तो उसके बाद हम अपने आलू को अलग निकाल लेंगे और इसको हाथ की हेल्प से टाइट करके जितना आप निचोड़ सकते हैं इसका पानी निकाल दीजिए, जिससे कि इसमें पानी ना रहे। अगर इसमें पानी रह जाता है तो फिर ये खाने में उतनी टेस्टी नहीं बनती है। तो ये देखिए, पानी निकाल दिया अच्छे से मैंने। और अब मैं आलू और ये अपने मूली के पत्ते अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अब मैंने एक लोहे की कढ़ाई ले ली है और इसमें मैं थोड़े से डाल दूँगी सरसों का तेल। तो लोहे की कढ़ाई में खाना बना बनाने से खाने की न्यूट्रिशन वैल्यू बढ़ जाती है। तो देखिए, हमारा तेल गर्म हो गया। इसमें सबसे पहले मैंने डाल दिया methi dana, उसके बाद डाल दिया jeera, और जब jeera चटक गया उसके डाल डाल दिया मैंने अपने ये pyaz, lhsun, adrk और hari mirch कटे हुए। अब इसे अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देंगे और हल्का गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। अभी देखिए, ये कलर चेंज हो गया है, इसका गोल्डन हो गया है। तो अब इसमें हम अपने मसाले ऐड कर लेंगे। नमक स्वाद अनुसार, थोड़ी सी haldi, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ी सी heeng. देखिए, मैं मैं जैसा कि आपको अपनी हर वीडियो में बताती हूँ, मैं डेली खाने में गरम मसाला या कोई भी एक्स्ट्रा मसाला यूज नहीं करती हूँ। हेल्थ के पर्पज़ से जो खाना अच्छा होता है मैं वही घर में बनाती हूँ और वही रेसिपी आप सभी के लिए लाती हूँ। जब ये मसाले अच्छे से मिल जाएंगे उसके बाद हमें इसमें अपना जो पेस्ट तैयार करा था वो मिक्स कर देना है और अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर देना है।
इस तरीके से। देखिए, खाने में इस तरीके से जब आप भुजी बनाएंगे तो बहुत टेस्टी लगती है। और आप चाहे तो इसे लंच के लिए बना सकते हैं। इसके साथ आप चाहे तो दाल, आलू, टमाटर कोई भी मतलब एक लिक्विड सब्जी बना सकते हैं। तो ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है और ये सबको बहुत पसंद आएगी। तो एक बार ट्राई कीजिएगा और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you so much.